पिछले कुछ सालों में वर्मी कंपोस्ट की बहुत ज़्यादा खेती में उपयोग कर रहे हैं हमारे किसान भाई बहन और जिससे फसल भी काफ़ी अच्छी होती है। तो चलिए आज हम आपको जानकारी देंगे कि जीवाणु खाद एवं वर्मी कंपोस्ट की उपयोगिता और प्रयोग इसकी विधि क्या है।
किसान अपनी फसल की अच्छी पैदावार के लिए विभिन्न तरह की रासायनिक खाद इस्तेमाल करते हैं। खेती में रासायनिक खादों के इस्तेमाल से फसल के साथ साथ मिट्टी की उर्वरक क्षमता पर भी असर पड़ता है। ऐसे में किसान जैविक उपचार अपनाकर अपनी फसल की पैदावार के साथ साथ ज़मीन की उर्वरता भी बढ़ा सकते हैं। जैविक खाद बनाने के लिए 10 किलो गोबर, 10 लीटर गोमूत्र, 1 किलो गुड़, 1 किलो चोकर, 1 किलो मिट्टी, इन सभी का मिश्रण तैयार करना चाहिए। इन पाँच तत्वों को आपस में मिलाने के लिए हाथ से या किसी लकड़ी के डंडे की मदद लें।
जैसे केचुआ जो भी जैविक पदार्थ है वो खाता है और मल स्वरूप में निकालता है। जो मल स्वरूप में निकलता है वही केचुआ खाद होता है। ये खाद पोषक तत्व से भरा होता है। इसमें बहुत सारे हार्मोन्स जो होते हैं, जो प्लांट्स को जो पौधे को है ना बढ़ने में बहुत उपयोगी होते हैं। और जो हमारे जैविक खाद है जैसे कि एफ वाई एम कंपोस्ट, उसकी तुलना में वर्मी कंपोस्ट का जो पोषक तत्व है वो बहुत ज़्यादा है। सिर्फ पोषक तत्व के साथ साथ उसमें कुछ हार्मोन्स होते हैं जो हमारे पौधे के उपज अच्छी आने के लिए और बढ़ने के लिए बहुत लाभकारी होते हैं। वर्मी कंपोस्ट का उपयोगिता बोलेंगे तो बहुत ही ज़्यादा है। जैसे हम लोगों को खाना चाहिए होता है, हम जब पौष्टिक खाना खाएँगे तभी हमारी सेहत बढ़ती, उसी तरह पौधे का भी है। जब तक उसको अच्छा पौष्टिक खाना नहीं देंगे तो पौधा अच्छे से नहीं बढ़ पाएगा। तो ये जो वर्मी कंपोस्ट है एक ऐसे ही खाने की खाना ही होता है जो हम पौधे को देते हैं। तो वर्मी कंपोस्ट देने से पौधे की उपज अच्छे से आती है। उसको जो सूक्ष्म जीव, सूक्ष्म पोषक तत्व चाहिए होते हैं जैसे आयरन, मैंगनीज, कॉपर, जिंक, ये सब कुछ है ना वर्मी कंपोस्ट में अच्छी तरह से वो पौधे को मिलता है। उसके साथ ही उसको जो कुछ हार्मोन्स चाहिए होता है, उसके साथ वो मिट्टी की जो भी रासायनिक, भौतिक जो भी प्रॉपर्टीज़ होता है वो अच्छे से उसको ब, आ, मतलब डेवलप करता है, उसकी उर्वरक शक्ति को बढ़ाता है, पानी रोकने की क्षमता बढ़ाता है और उसका जो भी उपज देने की मतलब फसल अच्छे से उगता है और अच्छा उसका जो भी फल और सब्जी जो भी होता है उसका क्वालिटी बहुत अच्छा होता है।
अच्छी खाद पाने के लिए इस घोल को प्रतिदिन एक बार अवश्य मिलाएँ। 20 दिन बाद ये खाद बनकर तैयार हो जाएगी। यह खाद सूक्ष्म जीवाणुओं से भरपूर रहेगी, खेत की मिट्टी की सेहत के लिए अच्छी रहेगी। वहीं बर्मी कंपोस्ट से तैयार की जाने वाली खाद भी पोषक तत्वों से भरपूर होती है। इसमें गोबर की अपेक्षा अधिक मात्रा में पोषक तत्व होते हैं।